हेलो फ्रेंड्स, दा फूडी स्टॉप में आप सबका एक बर फिर से बहुत-बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ कस्टड। फ्रूट कस्टड बनाएंगे बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही स्वाथ। तो शुरू करते हैं कस्टड को बनाना कस्टड बनाने के लिए इस तरीके से हम एक सॉस पैन लेंगे गैस को अन कर लेंगे और अब सबसे पहले में इसमें नीचे आधी कटोरी के आसपास पानी डाल दूगी इससे क्या होगा जब आप कस्टड बनाएंगे तो वह जो है अब मैं इसमें डाल देती हूं दूद यह मैंने एक लीटर दूद ले लिया है फुल क्रीम दूद लीजिए अब हम इसको उबाला आने तक इसको ऐसे ही छोड़ देंगे अब हम एक बड़ दूद को हिला लेते हैं ताकि दूद जो है नीचे लगना जाए वैसे तो हमने इ एक गिलास ले लेंगे और यह मैंने लिया है कस्टड पाउडर यह कस्टड पाउडर है कस्टड पाउडर बजार में बहुत असानी से किर्याने की दुकाने पर मिल जाता है इस गिलास में मैं दो चमच कस्टड पाउडर भर कर डाल दूँगी 2 चमच डाल दिया दा दाई चमच अग्या अब आप इसको छाहे थंदेक दूसर घोल लीजिए पानी से तो मैं इसको पानी गोल रही हूं इसमें पानी डालेंगे और अच्छी तरीके से मिलाएंगे ताकि इसमें लंज न पड़ जाएं इस तरीके से हम पकड़ेंगे और इस इसको हिलाएंगे यह दुबारा से इसली बहुत असानी से घुल जाएगा तो डालने से पहले हम इसको एक बर घुल लेंगे दूद अच्छा गरम हो गया है उबाला आने से पहले ही हम इसमें कस्टड पाउडर जो है डाल देंगे यह देखिए दूद गरम हो गया है इसको ए जैसे ही इसमें उबाला आएगा, कस्टड एकदम गाड़ा हो जाएगा, यह देखिए, अभी हमने इसमें इसको डाल दिया है, एकदम गाड़ा होना शुरू हो गया है, अब ज्यादा गाड़ा हो जाए, तो उससे पहले हम क्या करेंगे, इसमें चीनी एट कर देंगे, इसमे में 4-5 चम्मच चीनी डाल दिये, इसको लगातार आप हिलाते रहिएगा, छोड़िएगा मत, नहीं तो यह नीचे लग जाएगा, यह देखिए, यह गाड़ा होना शुरू हो गया है, अब इसमें जैसे जैसे उबाला आ रहा है, यह जो कस्टड है, एकदम गाड़ा होता जा रहा है, यह देखिए, इसको अब हम सिरफ एक सी दो मिनट के लिए और पका लेंगे, ताकि यह इसमें कच्चापन न रह जाए, अब कस्टड एकदम पक कर तैयार हो गया है, गाड़ा भी इसका जो इतना हमें थिकनेस चाहिए, वो भी पूरी है, तो यह देखिए, मैं ऐसी तरीके से गैस बंद कर देंगे, और आधे से फोना गंटा हम इसको बिल्कुल थंडा होने देंगे, रूम तम्प्रेचर में आने देंगे, तब हम इसमें फ्रूट्स की जो भी आपने स्टफिंग करनी है, जिस तरीके से भी करनी है, वो हम बाद में करेंगे, तो अभ तरीके से पेट लेंगे वह इसलिए इसमें कोई गुठली जो रह भी गए लम्स वह खतम हो जाए यह एकदम क्रीमी टॉन में आ जाएगा यह देखिए यह बढ़िया सा एकदम क्रीमी टॉन में आ गया है अब यह फ्रूट कस्टड है तो फ्रूट तो इसमें खुब सारा डलेगा अब फ्रूट आप अपनी मर्ची का भी डाल सकते हैं जैसे कि मैंने लिए हैं काले और हरे अंगूर कीवी अनार के दाने, चीकू। स्ट्रोवेरिष और केला। सबसे एक उन्ला की ऐतरा एक ग्दा लेंगे और कुछ मैं हरे अंगूर डालूंगी, diligent चार से 5 दाने। कि इसको मैंने काटा नहीं है ऐसी ही डाल रही हूं तीन से चार दाले इसमें मैं कालेंगूर भी डाल दूंगी यह देखिए अब हम क्या करेंगे इसमें एक चम्मच बारीक बिल्कुल कटा हुआ केला इसमें डालेंगे एक चम्मच ट्रॉवेरी चीकू मैं इस तरह से लंबे-लंबे हमने इसमें फाके करी है इसको मैंने बारीक नहीं काटा तो यह देखिए इस तरीके से रखेंगे इसमें मैं इस तरीके से दोनों साइड में एक-एक चीकू लगा रही हूँ यह कीवी जिसको मैंने चीकू की तरह ताटा है तो इसको भी मैं इस तरीके से साइड में लगाऊंगी और एक में लगाऊंगी इस साइड में कस्टड लेंगे और कस्टड को अब हम इस जो यह अमने गिलास त्यार करा है फूर्ट का इसमें हम डाल देंगे कि इसको डालने के बार एक बार आप लोग यह मच के पीछे का हिस्से से थोड़ा सा इसको इस तरीके से अंदर की तरफ प्रेस करिएगा ताकि जो फूर्ट से उसके अंदर तक कस्टड चला जाए और अब हम क्या करेंगे इसके उपर डालेंगे कुछ अनार के दाने कि यह देख दा सुन्दर सा किलास प्रूट कस्टड का तयार हो गया इसी तरीके से मैं सारे के सारे ग्लासि जो है वो तैयार कर लेती हूं तो इस तरीके से मैंने अब अगर आपको जल्दी खाना है तो फ्रीजर में रखें और थोड़ा रात तक खाना है या दो तिन घंटे के बाद खाना है तो आप इसको फ्रीज में रखें तो कैसे लगा आपको मेरा ये बढ़िया सा फ्रूट कस्टर्ड एक दम बढ़िया देखने में इत्ता सुंदर लग रहा है कि आपका मन करेगा कि बस अभी ले और अभी खा ले तो जल्दी से बनाईए इसको इस रेस्पी को फालू गरकर और किस तरीके से मैंने इसको बनाया है इस तरीके से फ्रूट्स डाले हैं कैसे मैंने इसकी तैयारी करी है बिल्कुल एस इडिस बनाईए आपका भी बिल्कुल ऐसा ही बनेगा तो इसको बनाईए पर प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें ज्यादा से ज्यादा ताकि गर्मियों में सभी लोग इस तरीके का फ्रूट कस्टर जो है खा सके तैंक यू